आज हम बनाने जा रहे हैं बिना ओवन के नान, और ये नान बहुत ही सॉफ्ट और क्रिस्पी बनेगी। इसे हमें किस तरह बनाना है आगे हम देखते हैं। हमें, हमने इसके लिए लिया है एक कटोरी मैदा बड़ी कटोरी से और एक छोटी कटोरी हमने आटा लिया है। हम यहाँ पर नान, आटा और मैदा दोनों मिक्स करके बनाएँगे। इसके साथ ही हमने लिया है नमक, इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी चीनी और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा मीठा सोडा। उसके बाद हम इसमें तेल डालकर इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। उसके बाद हमने डाला है इसमें एक कटोरी दही। सिर्फ दही से ही हमने पूरा आटा गूंथ लिया है। इस आटे को हमें सॉफ्ट लगाना है, ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है। ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी भी आप डाल सकते हैं। मैंने बहुत कम, बहुत थोड़ा सा पानी इसमें इस्तेमाल किया है और धीरे-धीरे हम इसे अच्छी तरह गूँथ कर ऊपर से तेल लगाकर इसे रख देंगे दो घंटे के लिए। अब हमने लिया है पनीर की स्पेशल सब्ज़ी के लिए दो प्याज, चार टमाटर, थोड़ी सी अदरक और लहसुन। अब हम प्याज पनीर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये हम मसा पनीर की स्पेशल सी रेसिपी बना रहे हैं। इसे हम मसाला पनीर भी बोल सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इस तरह से पनीर बनाकर खाएं और मुझे कमेंट करके बताएं कि ये पनीर आपको कैसा लगा। इसके लिए हमने पनीर के टुकड़ों को थोड़े बड़े पीसेस में काट लिए हैं। अब इसे हम मैग्नेट करेंगे। इसके लिए हम लेंगे सरसों का तेल, Kashmiri red chilli, normal chilli, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, नमक। इस तरह से हम सारे पनीर को कोट करके और इसे अच्छी तरह मैग्नेट कर देंगे। इस मैग्नेशन में हमें इसे आधे घंटे तक छोड़ना है। उसके बाद हम इसका सब्जी बनाएंगे। आधे घंटे के बाद हम एक कढ़ाई में सरसों का तेल डालेंगे। इस पनीर को हम सरसों के तेल में बनाएंगे। और जो हमने पनीर मैग्नेट करके रखा था इसे हम एक एक करके सेलो फ्राई करेंगे। इसे हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, हल्का तेल में सिर्फ भूनेंगे। इसे हमें तलना नहीं है। इस तरह से हम एक एक पनीर डाल करके अच्छी तरह इसे हम भून लेंगे। आप ये वाला स्टेप ज़रूर करें, इससे इसमें एक सौंधापन आता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरी वीडियो आप अगर यहाँ तक देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताएं मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगती है। अब हमने पनीर को दोनों तरफ से पलट कर सेक लिया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकालेंगे। उसके बाद हम इसका मसाला बनाएंगे। पनीर को हम अच्छी तरह भून के, जितना हमारे पास पनीर था हमने सारे पनीर को अच्छी तरह भून लिया है। भून करके हम इसे निकालेंगे। आप देख सकते हैं हमने इसे बहुत ज़्यादा लाल या कड़ा नहीं भुना है। अब हम इसमें डालेंगे मिर्ची, जीरा, गरम खड़े गरम मसाले, अदरक और तेज़पत्ता। इसको हम छौंक के लिए डाल रहे हैं।
अब इसे हम अच्छी तरह लाल कर लेंगे। फिर हमने जो प्याज और टमाटर लिए थे, उसका हम पेस्ट बना लिए हैं। इसलिए हमने पहले प्याज का पेस्ट डाला है। इसमें को हमने कच्चा ही पेस्ट बनाया है, इसको भुना नहीं है। कच्चे प्याज टमाटर का पेस्ट बनाया है और दोनों को हमने अलग अलग बनाया है। अब हमने प्याज जो भुना था, अब हम इसमें काजू ले लेंगे। काजू का भी हम एक पेस्ट बना लेंगे। इसमें पानी डालकर हमने पेस्ट बना लिया है। आप देख सकते हैं हमारे प्याज भुन चुका है। अब हमने जो टमाटर का पेस्ट बनाया है वो डालेंगे। टमाटर के पेस्ट को भी अच्छी तरह हमें भूनना है, जब तक ये तेल ना छोड़े। तेल छोड़ने के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, नमक और हमने डाला है इसमें लाल मिर्ची, कश्मीरी मिर्च और तीखी, दोनों हमने थोड़ी थोड़ी डाली है। नमक आप अपने के टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं और इसे हम अच्छी तरह भूनेंगे। इसे बहुत ही अच्छी तरह आप भूनें। मसाले जब अच्छे भुनेंगे तो आपकी सब्ज़ी का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। इस तरह से आप मसाले को भूनते हुए 10 से 15 मिनट बाद आप इसमें पानी डालेंगे। हमने मसाले को अच्छी तरह भुना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हम भूनते वक्त ही डालेंगे। नॉर्मल सब्जियों में हम लास्ट में डालते हैं, लेकिन इस सब्ज़ी में हम कसूरी मेथी को भूनते वक्त ही डालेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद हमने जो काजू का पेस्ट तैयार किया था वो डालेंगे और इसे अच्छी तरह पका लेंगे। ग्रेवी आप ज़्यादा पतली ना करें, ग्रेवी ज़्यादा पतले होने से ये सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी। इस, इसमें हम डालेंगे गरम मसाला। ये गरम मसाला हमारा होममेड गरम मसाला है। इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी धनिया। उसके बाद हमने जो भुनी हुई पनीर रखी थी उसे हम अच्छी तरह डाल करके इसे पूरे अच्छी तरह पनीर से मसालों को कोट कर देंगे। इसमें आपकी, आप देख सकते हैं हमारे पनीर पे मसाले की कोटिंग बहुत अच्छी हुई है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल कर साइड रख लेते हैं। अब इस पनीर की सब्ज़ी तैयार करने के बाद हम बनाएँगे तवे पे नान। आप देख सकते हैं दो घंटे पहले ही हमने इसे आटा गूँथ के रखा था। हमारा आटा अच्छी तरह सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसे बेलन की सहायता से बेल बेल कर इसका नान बनाएँगे। नान हम तवे पे ही बनाएँगे। ये नान आपको पूरे अवन वाली नान के जैसे ही टेस्ट लगेगा। हमने अच्छी तरह नान को बेल लिया है। आप नान बहुत ज़्यादा ना पतला ना बेलें और ना ज़्यादा मोटा, रोटी से थोड़ी मोटी रखें। इस नान को आप अपने से हिसाब से किसी भी शेप में बेल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और थोड़ी सी सफ़ेद तिल। इस तरह से आप हाथों से दबाकर इसे बिठा लें। उसके बाद हम नान को उल्टा करके पीछे तरफ़ अच्छी तरह पानी लगा देंगे। और जो हमने पानी अच्छी तरह लगाया है ना, हम पानी के साइड से ही तवे पे डालेंगे, यानी पानी का तरफ़ नीचे रखना है।
और इसे हम तवे पे डाल देते हैं और नान को अच्छी तरह हम हाथों से दबाकर तवे पे चिपका देते हैं। बहुत ही लो फ्लेम पे इसे पकाने के बाद आप देख सकते हैं हमारे नान में बबल आ गया है। अब हम इसे उल्टा करके सेकेंगे। जब बबल आ जाए तो हमारा नान एक तरफ़ से सिक चुका है। अब हम लो फ्लेम पर तवे को घुमाते हुए धीरे धीरे करके हम हम इस नान को सेक लेंगे। ये नान सीखने में एक मिनट से भी कम समय लगेगा और आप इसे लो फ्लेम पर स्टार्टिंग में सेकें, उसके बाद हम इसे हाई फ्लेम पर अच्छी तरह सेक लेंगे। इस तरह से आप नान बनाएँगे, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे और आपको बाहर से नान खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इस तरह बहुत ही आसानी से घर पर नान बना सकते हैं। आप देख सकते हैं, हमारा नान पीछे तरफ़ से भी पूरा अच्छी तरह लाल हो चुका है। अब हम इस नान को सर्व करेंगे। और हमने जो पनीर की सब्ज़ी बनाई थी, इस नान को आप घी या बटर कुछ भी लगाएँ, मैं यहाँ पर घी का यूज कर रही हूँ। घी और ये हमारी पनीर की सब्ज़ी और नान रेडी हो चुकी है। मेरी चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इस तरह से पनीर और नान बनाकर खाएँ और मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू.